आप सभी को मेरा पनाम, Herbal Remedies and Nature Stager में आपका उस्वागत है, आसा करता हूँ, आप सब अच्छे होंगे, मित्रो आज अनार की बात करेंगे, अनार एक फल विमहान उसदी, कितने सुन्दर फ्रूटिंग स्टेज में आप अनार देख रहे हैं, अनार के सभी प्लांट इसके फल, इसकी छाल, इसकी मूल और इसकी फूल, और इसकी फूल औस दिये गुणों के लिए उपयोग में आते हैं, वंडर्फूल फ्रूट भी है और रेमेडी है, इस प्रकार से आप इसको ले सकते हैं, सबसे पहले बात करेंगे, इसके अंदर विबिन प्रकार के देखिए कितना सुंदर ये प्लांट है, आप इसको देख रहे हैं, मित्रो इसका जो सूखा हुआ बीज होता है, जिसको हम अनार दाना कहते हैं, वो ब्लॉक्ड आर्ट्रीज को ओपन करने के लिए यूज किया जाता है, आप 5 ग्राम अनार दाना लेकर और धीमी धीमी इसके बाद आपको कम से कम 2 किलो मीटर धीरे धीरे वॉक करना है, दीमी धीमी गती से आपको चलना है, निरंतर आप इसको करेंगे तो ब्लॉक्ड आर्ट्रीज ओपन हो जाती हैं और आपके हर्ट की स्ट्रेंग्ट बढ़ाने का अच्छा कार्य करता है, लिवर डिटॉक् करता है, ब्लड को प्यूरिफाई करता है, वन्डरफूल ये फल है, मित्रो इसके जो पत्र आप देख रहे हैं, वो एंटी डायरियल और एंटी डैसेंट्रिक एक्टिविटी के लिए यूज किये जाते हैं, कई बार डायरिया या डिसेंट्रिक की जो समश्चा होती है, उ इन रोगों से निराकरण करता है, वित्रो इसके अलावा आप क्या कर सकते हैं, आप इसकी छाल जो देख रहे हैं, छाल का भी काढ़ा बनाकर सेवन कर सकते हैं, छाल एंटी डायरियल डैसेंट्रिक एक्टिविटी भी इसके अंदर होती है, एंथलमेंटिक एक्टिविटी इसके अंदर होती है 5 ग्राम चाल का काठा बना कर जब आप सेवन करेंगे तो यह बहुत अच्छा कारे करते हुए डाइरिया और डिसेंट्री की समस्या को दूर करता है कई बार नक्सीर की समस्या हो जाती है नाक से बलड आने के समस्या होती है तो आप क्या कर सकते हैं इसके जो आप इसका फ्लावर देख रहे हैं इसका आप सुरस बना लिजे और दो से तीन ड्रोप नाक में डाल दीजे नक्सीर की समस्या एकदम दूर हो जाती है आसानी से यह ठीक करता है सरीर को नरिष करने का कारे करता है सरीर के टॉक्षिंज को रिमूव करने का कारे करता है लीवर रेजोविनेटर है, बलड का प्यूरिफायर है, हर्ट को स्ट्रेंग्थ प्रोवाइड करने का कारे करता है, और एंटी डारियल, एंटी डिसेंट्रिक एक्टिविटीज के अंदर होती है, मित्रों अगर गम ब्लीडिंग के समश्या है, तो आप इसकी छाल का महीन लीजिए, ये माउथ फ्रेशनेस का कारे भी करता है, औरल हाइजिनिसिती के लिए, और गम ब्लीडिंग के समश्या से निराकरन के लिए, आप इसको यूज कीजिए, बहुत अच्छा ये प्लांट है, बहुत ही सेफ है, और इसके अंदर जो खास बात ये है, कि जो मिनरल् वो शरीर को नरिस करने के साथ साथ, इम्मूनो मोडुलेटर का भी कारिय करते हैं, कार्डियो प्रोटेक्टिव तो है ही, हम आपको पहले ही बता चुके हैं, आप इसका प्लांटेशन कीजिए, कटिंग के माध्यम से कीजिए, बहुत अच्छा रहता है, फ्रूट इस प्ल पिंपल्स हो जाते हैं, उसके उपर आप इसको पिस्ट बना कर लगाईए, आसानी से मुहासो और पिंपल्स से दूर करते हुए, आपके चेहरे की कानती को बढ़ाते हुए, अच्छा कारे करते हुए, आपको परसन्यता से परिपून करेगा, आप इसको लगाईए, आप देखिए, जानिये, और इसको आप यूज कीजिए, हर्ट की समझायां दिन परती दिन बढ़ती जा रही है, तो उनके निराकरन के लिए सेफेस्ट आर्ट्री ओपनर, ब्लोक्ड आर्ट्री को ओपन करने वाला ये प्लांट है, अनारदाने का डिकॉक्शन, आप लीजिए चैनल को लाइक से सबस्क्राइब वश्य करें, आपको नित्य परती एक मैडिशनल प्रांट की जो जानकारी मिल रही है, अपने मित्रों और साथियों के साथ जरूर सांज़ा कीजिए, इन्ही बातों के साथ आफिर मिलेंगे एक नई प्रांट के साथ, अब तक के लिए आ झाल के लिए आफिर मिलें।